नमश्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का Tech Dreams के एक और में एपिसोड में जैसे कि आपको पता ही है कि हमारे गेमिंग कल्चर में RGB का क्रेज इतना जादा बढ़ता जा रहा है कि आज की डेट में आने वाली राम हो या पावर सप्लाई यूनिट हो या फिर हम लोग बात करें एक माउस की या फिर गेमिंग माउस पैड की हर एक चीज में आपको RGB जो है जरूर देखने को मिल जाएगी बन जब यहां पर बात आती है RGB केस फैंस की खासकर के ARGB केस फैंस की तो आपको काफी जादा हेक् पर बात करें तो काफी limited options हम लोग के पास रहे जाते हैं लेकिन आज के इस वीडियो में में आपके लिए लेकर आए बहुत ही awesome product एक budget friendly product moreover जो की बहुत ही अच्छे से आपके pocket में आपके budget में fit बैट सकता है और आपके PC को दे सकता है एक बहुत ही बहुत ही बहुत ही बैतर आपको तोड़ा सा दिखा देता हूं कि क्या कि इस box में आपको देखने को मिल जाता है first of all यहां इस box को open कर लेने पर एक छोटा सा और आपको box दिया जाता है जिसमें आपको मिलता है mounting screws इन fans के dedicated controller भी आपको इसके इलावा यहां पर दिया जाता है और इसको आप control कर सकते है साथ में दिये गए इस remote control के थूप आप fans के जो effects है lighting effects है उनको configure कर सकते हैं change कर सकते हैं और साथ ही में आपको कोई cable भी मिल जाते हैं जिसे आप अपने motherboard से connect करके आपके motherboard के साथ bundle आने वाले RGB software के थूप आप इन fans को जो है इनके effects को जो है control कर सकते हैं इसके इलावा यहां प इन बात आती है lighting की तो है और यहां पर आपको में इबर दिखा रहता हूं फरस्ट अपर आपको dual ring RGB lighting जो है देखने को मिलती है यानि कि दोनों तरफ से आगे और पीछे दोनों तरफ आपको जो rings मिल रहे हैं यह RGB backlit है और इसके लावा जो आप इंटरनल एरिया देख रहे यहां पर आपको एक remote control दिया रहता है जिसके तुरू आप सभी effects के बीच में cycle कर सकते हैं साथ इमें static colors के बीच भी आप cycle कर सकते हैं इसके लावा lighting की intensity को जो है बढ़ा गड़ा सकते हैं अपनी requirements के according Additionally अगर आपके motherboard में यहाँ पर एक 3-pin ARGB header है तो आप उसको यूज़ करते होए भी जो है इस controller को directly अपने motherboard में plug कर सकते हैं अपने motherboard के साथ आने वाले RGB software के थूरू जो effects है उनको control and configure कर सकते हैं तो बात रही गाइस कुछ specs and कुछ features की in fans के इस kit के अब जैसे कि आप यहाँ पर देखी सकते हैं मेरे पास anti sports की तरफ से आने वाले 511 empty gaming cabinet जो है वो रखी हुई है जिसमें के अभी already's stock pants जो stock pants के साथ में आते हैं वो stock pants यहाँ पर अभी installed है इन fans को stock pants इनको replace करेंगे SF 120 kit fans के साथ और उसके बात देखते हैं कि किस तरह का look है वो change हो जाता है आपके PC case और इससे आपको भी idea हो जाएगा कि कैसा overall look जो है आप expect कर सके क्रीश स्वेस का स्वेस करिब देखते हैं 2 का स्वेस न्र लिएस का में आपके साधे हैं दो कि जाएगा क we gonna have let's go सब्सक्राइब देख सकते हैं कितना इंट्रस्टिंग इसमें लुक को बना दिया है हमारे इस केमिंग काविनेट की 511 MP की और यह जो किट है मेरे इसाफ से बहुत ही वैलुफू मनिया आपके लिए रह सकता है अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं अच्छे ARGB PANS में, CASE PANS में तो यह को definitely consider this kit क्योंकि इस प्राइस प्राइस में आपको बताना गूल गया तकरीवन वाइस सो रुपए के प्राइस पर यह किट आपको मिल जाती है अन्लाइन में लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन वाक में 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 अपनी वेबसाइट का भी जहां से आप यह अपने प्राइस के पर मुझे नहीं लगता कि कोई और कि आपको मिलने वाली है मार्केट में आप देख सकते हैं अपर इस प्राइस के साब इतने सारे एफेक्ट्स है यहाँ पर लिटरली कि आप कभी बोर नहीं वाले स्विच करते हुए अपने सारे एफेक्ट्स को यूज करते हुए और साथ ही साथ यहाँ पर बेस्ट पॉइंट यह है कि अगर आप चाहें अपने और इनसे हम क्या और कुछ बना सकते हैं और काफी फूल इफेक्ट्स है कि आप देखी जप्ते हैं भी चेंज हो रहे हैं तो वीडियो पसंद आगे तो वीडियो को लाइक करें शेर करें साथ ही में सब्स्ट्राइब करें मिरे चैनल को और दबस्क्त पल इकन को भी ताकि आपको मेरे वीडियो का नोटिविकेशन आए सबसे पहले तो मिलते हैं अगली वीडियो में तिल दन चेर्स